हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए August 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अगस्त मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की एनर्जीज होंगी, क्या आप महसूस करेंगे, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अगस्त मंथ की एनर्जीज़ को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। इनफैक्ट जिस साइन के साथ आप सबसे ज़्यादा रेजोनेट करते हैं, आपको लगता है कि ये साइन आपका है, आप उस साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं August 2024 की Love Tarot Reading. Leos, आप लोगों के लिए देखें कि August 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अगस्त मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है शेडी। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से अगस्त स्टार्टिंग में Partner के ऊपर या इस Relationship की एनर्जीज पे आपको थोड़ा सा डाउट हो रहा है, कहीं you know आपको कोई चीज़ ठीक नहीं लग रही है और शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज एम्प्रेस रिवर्स का कार्ड कहता है या तो आप self care, self love practice करना चाहते हैं या Partner के लिए ही बहुत एक लव केयर महसूस कर रहे हैं। अब देखिए स्पेशली पीछे अगर आपने खुद को इग्नोर किया, खुद पे बिल्कुल भी अटेंशन नहीं दी, तो अगस्त स्टार्टिंग में आपको ऐसा लग सकता है कि भाई इतना ज़्यादा ना सेल्फ को नहीं इग्नोर करना चाहिए, सेल्फ रिस्पेक्ट, सेल्फ लव ज़रूर प्रैक्टिस करना चाहिए और इस पे आप फोकस कर रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि अगेन बहुत एक लव, प्यार, मोहब्बत आप अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं, बहुत Partner की केयर कर रहे हैं। और यहाँ पर डीपर लेवल के लिए डोंट लीव का कार्ड कहता है आप अपने Partner को किसी भी कीमत पे, किसी भी सूरत पे खोना नहीं चाहते हैं, उनको छोड़ना नहीं चाहते हैं। और हो सकता है कि किसी लेवल पे आपको ये एक फियर भी रह रहा है कि आपके Partner कहीं आपको ना छोड़ दें, इस Relationship को ना छोड़ दें। और इसीलिए यहाँ पर otherwise three of pentacles reverse का कार्ड कहता है कि आप you know जिनको भी ट्रस्ट करते हैं या फिर कुछ के लिए हो सकता है प्रोफेशनली गाइडेंस एडवाइस ले रहे हैं, कुछ you know concrete level पे डिस्कशंस, फिर से मैं कहूँगी जिनको आप ट्रस्ट करते हैं उनके साथ या प्रोफेशनल काउंसलिंग, प्रोफेशनल गाइडेंस ले रहे हैं। लेकिन मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत फ़ायदा आपको हो रहा है। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप लेना चाह रहे हैं, ले नहीं रहे हैं, या फिर ले रहे हैं तो आपको जो भी एडवाइस और गाइडेंस दे रहे हैं उनकी बात आपको कहीं समझ में नहीं आ रही है। और एंड अगस्त के लिए थ्री ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आप लॉन्ग टर्म प्लानिंग करना चाह रहे हैं, कहीं you know current situation पे इतना फोकस ना करके फ्यूचर पे आप ज़्यादा फोकस करना चाह रहे हैं, फ्यूचर कहीं आपका ज़्यादा कंसर्न रह रहा है। अगेन लॉन्ग टर्म गोल्स आप बनाना चाह रहे हैं लेकिन बना नहीं पा रहे हैं, कहीं you know future पे फोकस करना चाह रहे हैं लेकिन कर नहीं पा रहे हैं। एंड अफेयर्स कनेक्शंस का कार्ड कहता है शायद आप ज़्यादा लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा लोगों से इंटरैक्ट कर रहे हैं और कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि सोशल मीडिया पे आप ज़्यादा एक्टिव हैं, सोशल मीडिया पे जो you know लोग होते हैं उनसे आप ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज़ हैं। तो आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है जजमेंट रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि आपके Partner कुछ टाइम से या अगस्त स्टार्टिंग में स्टक महसूस कर रहे हैं, जहाँ पे किसी चीज़ को एंड करके नए सिरे से एक बिगनिंग करना चाह रहे हैं लेकिन कर नहीं पा रहे हैं। अब देखिए ये एंडिंग बिगनिंग सब लियोस के Partner के लिए डिफर करेगी। कुछ लियोस के Partner के लिए हो सकता है कि जो भी इश्यूज आप दोनों के बीच में चल रहे हैं, आपके Partner उनको एंड करके आपके साथ एक नई बिगनिंग नए सिरे से शुरू करना चाह रहे हैं, लेकिन ऐसा कर नहीं पा रहे हैं। कुछ इश्यूज, कुछ मसले फेस कर रहे हैं। और इक्का दुक्का लियोस के Partner के लिए ये भी हो सकता है कि इस Relationship को एंड करके नए सिरे से अपनी ज़िंदगी को शुरू करना चाह रहे हैं, और अगर ऐसा भी चाह रहे हैं तो कर नहीं पा रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए ब्लॉक ड्यू का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है, या तो बहुत एक ब्लॉक you know अपनी ही एनर्जीज में वो महसूस कर रहे हैं, एक मेंटल ब्लॉक, एक इमोशनल ब्लॉक महसूस कर रहे हैं, और शायद इसीलिए एक फ्रेश स्टार्ट, एक नई बिगनिंग किसी भी लेवल पे वो करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। और कुछ लियोस के Partner के लिए हो सकता है कि वो आपको ब्लॉक करना चाह रहे हैं या आपके साथ एक मेंटल इमोशनल ब्लॉक मन ही मन महसूस कर रहे हैं, या सोशल मीडिया पे ब्लॉक करना चाह रहे हैं, या सोशल मीडिया पे उन्होंने आपको ब्लॉक किया। फिर से कहूँगी ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा थोड़ा सब लियोस के Partner के लिए डिफर करेगा। जो भी हो, कहीं मिड अगस्त के लिए टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है बहुत एक प्रेशर, बहुत एक बर्डन वो महसूस कर रहे हैं, जहाँ पे उनको ऐसा लग रहा है कि भाई उन्होंने बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर ले ली, बहुत सारी चीज़ें अपने ऊपर ले ली। शायद ये भी महसूस कर सकते हैं कि उनको आपको मना करना चाहिए था, उनको आपको नो कहना चाहिए था और शायद वो आपको नो नहीं कह पाए, या कोई भी और रीज़न हो सकता है। अगेन एक प्रेशर, टेंशन महसूस कर रहे हैं। बोथ एक्टिंग लाइक ब्रैट्स का कार्ड कहता है कि उनका बिहेवियर, उनका एटीट्यूड कहीं मिड अगस्त में थोड़ा सा ख़राब होता हुआ दिख रहा है। आपको ऐसे लग सकता है कि ये ढंग से बिहेव नहीं कर रहे हैं। और एंड अगस्त में तो एकदम से you know blast उनकी एनर्जीज में रहता हुआ दिख रहा है। यहाँ पर the tower and boiling point के कार्ड्स कहीं सिमिलर सी बात करते हैं। हो सकता है कि कुछ चीज़ें बहुत टाइम से वो अपने अंदर ही अंदर सप्रेस कर रहे थे, आपको कुछ कहना चाह रहे थे नहीं कह पा रहे थे, कुछ करना चाह रहे थे नहीं कर पा रहे थे, बहुत एक लिमिटेशंस, बहुत एक रिस्ट्रिक्शंस महसूस कर रहे थे और कहीं एंड अगस्त में you know वो उसी चीज़ से बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं जो उन्हें सफोकेट कर रही थी। अब यहाँ पे देखिए, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि आपको कुछ कहना चाह रहे थे, नहीं कह पा रहे थे, तो कहीं वो एक्सप्रेस कर रहे हैं और उनका एक्सप्रेस करने का तरीका बहुत ख़राब रहता हुआ दिख रहा है। बहुत रफ, बहुत रैश तरीके से अपनी फीलिंग्स, यहाँ पे गुस्सा भी हो सकता है, प्यार भी हो सकता है, एक्सप्रेस करते हुए दिख रहे हैं। और जो भी चीज़ उनको बहुत ज़्यादा बांध रही थी, रिस्ट्रिक्ट कर रही थी, उसको तोड़ के उसमें से बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं। सडन चेंजेस उनकी एनर्जीज़ में, उनके बिहेवियर में आता हुआ दिख रहा है। और डीपर लेवल के लिए बॉइलिंग पॉइंट का कार्ड अगेन इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि जो भी चीज़ की वजह से एक सडन चेंज आ रहा है उसको वो बहुत टाइम से टॉलरेट कर रहे थे। अब यहाँ पे देखिए, इक्का दुक्का लियोस के Partner के लिए ये भी हो सकता है कि इस Relationship से सडनली बाहर निकल रहे हैं, नहीं तो फिर से कहूँगी जो भी चीज़ उन्हें सफोकेट कर रही थी। कभी-कभी पेरेंट्स की तरफ से रिस्ट्रिक्शंस होती हैं, कभी-कभी सोसाइटी की तरफ से रिस्ट्रिक्शंस होती हैं, उनको अगर वो थी आपके Partner को तो उनको तोड़ के उसमें से बाहर निकल रहे हैं, या अगर ये Relationship उनको रिस्ट्रिक्ट कर रहा था, बांध रहा था, तो इक्का दुक्का के लिए भी हो सकता है कि इसमें से बाहर निकल रहे हैं, निकलना चाह रहे हैं। तो बहुत एक you know aggressive C energies उनके लिए रहती हुई दिख रही हैं। साथ ही साथ एक रेस्टलेसनेस, एक एंक्शियसनेस भी आपके Partner कहीं एंड अगस्त में महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं कि अगस्त मंथ में क्या हो रहा है। तो जो भी आपकी एनर्जीज हों लियोस, जो भी आपके Partner की एनर्जीज हों, कहीं अगस्त स्टार्टिंग में आप दोनों ही एक दूसरे से मिलते हुए दिख रहे हैं, एक दूसरे से कनेक्ट करते हुए दिख रहे हैं। हो सकता है कि लॉन्ग टर्म आप दोनों एक दूसरे के साथ प्लान करना चाह रहे हैं, कर रहे हैं, या फिर शादी इंगेजमेंट के बारे में बातचीत कर रहे हैं, या you know eating drinking merry making रह रही है, या सिंपली एक दूसरे के साथ डेट कर रहे हैं, सिंपली you know एक दूसरे के साथ मिल रहे हैं और ज़्यादा आपकी बातचीत हो रही है। ट्रैकिंग लोकेशन का कार्ड कहता है एक दूसरे के बारे में पूरी खबर आप दोनों ही रखते हुए दिख रहे हैं, यानी कि अगर आप हैं तो आपके पूरा कुछ पता है कि आपके Partner कहाँ जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, किससे मिल रहे हैं, और आपके Partner की भी कहीं ऐसी सी ही एनर्जीज रह सकती हैं जहाँ पे आपकी हर एक चीज़ की खबर उनको है या फिर वो रखना चाह रहे हैं। और देखिए मिड अगस्त के लिए अमेजिंग केमिस्ट्री का कार्ड कहता है अगेन जो भी आप दोनों की एनर्जीज हों, आप दोनों के बीच में बहुत ज़बरदस्त एक कनेक्ट रहता हुआ दिख रहा है, एक अमेजिंग केमिस्ट्री, एक amazing you know connect again मैं कहूँगी रहता हुआ दिख रहा है। फिजिकल इंटीमेसी भी हो सकती है आप दोनों के बीच में हो रही है और बहुत एक दूसरे के लिए अट्रैक्शन, प्यार, मोहब्बत महसूस करते हुए दिख रहे हैं। स्ट्रेंथ का कार्ड कहता है कि कुछ चीज़ें हो सकता है कि आप लोगों को एक दूसरे की परेशान कर रही हों, कुछ चीज़ें हो सकता है आपको दूसरे जन की या you know आपके Partner को आपकी बॉदर कर रही है, बट कहीं उसके लिए एक सब्र रखते हुए दिख रहे हैं, एक पेशेंस रखते हुए दिख रहे हैं, कहीं बहुत ही कंपैशनेटली, बहुत ही लविंगली चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं, दूसरे जन की गलतियों को लविंगली, कंपैशनेटली माफ़ करते हुए दिख रहे हैं। तो देखिए मिड अगस्त तक काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। इनफैक्ट एंड अगस्त में भी कुछ भी गलत नहीं होता हुआ दिख रहा है, लेकिन सिक्स ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि शायद स्टक महसूस कर सकते हैं। चेंजिंग का कार्ड कहता है कि कुछ पॉजिटिव चेंजेस लाना चाह रहे हैं, नहीं ला पा रहे हैं, शायद आगे बढ़ना चाह रहे हैं, नहीं बढ़ पा रहे हैं, शायद ट्रैवल करना चाह रहे हैं आप दोनों एक साथ या फिर अलग-अलग, तो ट्रैवल से रिलेटेड भी इश्यूज मसले रह सकते हैं। तो देखिए एंड अगस्त में मूवमेंट से रिलेटेड यानी कि आगे बढ़ने से रिलेटेड कुछ इश्यूज हैं। बाकी अगस्त मंथ ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। अगेन इसके बावजूद कि आप दोनों शायद अपने अपने लेवल पे बहुत कॉन्फिडेंट इस Relationship को लेकर या फिर बहुत ग्रेट इस Relationship को लेकर या जो इस Relationship में हो रहा है उसको लेकर नहीं महसूस कर रहे हैं। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए August 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।